murshid रिलीज हुआ और उसमें के के मेनन का एक्टिंग देख के आप बोलोगे कि मज़ा ही आ गया। इतने ज़्यादा मज़े दिलाते हैं के के मेनन भाई साहब जब ये आते हैं ना कैमरा पे तो मतलब एक्टिंग से ये पूरा एकदम स्क्रीन ही फाड़ डालते हैं। इतना ज़बरदस्त इनके हर एक वेब सीरीज़ को देख लो, मूवी को देख लो, जहाँ पे भी देख लो, के के मेनन का लेवल ही अलग जा चुका है। हालांकि ये जो वेब सीरीज़ है इसका पहला एपिसोड थोड़ा स्लो ज़रूर है बिकॉज इसमें कैरेक्टर जो है उसको पूरा बिल्ड करने का कोशिश करते हैं, पर जैसे ही एपिसोड टू आता है वहां से ये लोग पेस पकड़ना शुरू कर देते हैं। और murshid है एक गैंगस्टर का स्टोरी और इस बार जो गैंगस्टर बने हैं वो बने हैं के के मेनन और के के मेनन का गैंगस्टर स्टाइल पूरा ही अलग तरीके से है। एक तरफ है murshid भैया जो कि है के के मेनन और वो बहुत बड़े गैंगस्टर होते हैं नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम में। उन्होंने तहलका मचा रखा होता है मुंबई में, बट उनके बेटे के डेथ के बाद वो बोलते हैं मुझे लेना है संन्यास, और संन्यास लेके वो दुनिया में आराम से अपना वक्त जो होते हैं गुजार रहे होते हैं। उसी बीच आ जाते हैं जाकिर हुसैन और भाई उनके जो लोग होते हैं वो उनके बड़े बेटे को फंसाते हैं कुछ ऐसे चीज़ों में। उसके बाद होता है पूरा ड्रामा शुरू। आप सोच रहे होंगे कि मैंने तो पूरा स्टोरी के बता के पूरा ड्रामा ही ख़त्म कर दिया। जी नहीं, ये सब आपको ट्रेलर में भी दिखाया गया था। तो अब आते हैं इसमें कुछ कैरेक्टर्स जो होते हैं अफगान के। अब अगर इनका के के मेनन का छोटा बेटा अफगान के इन लोगों के हाथ पड़ गया तो उसका काम तमाम हो गया, मतलब ज़िंदगी ख़त्म हो गया। और इस चीज़ को देख के अब के के मेनन रिटायरमेंट से वापस आते हैं और मचाते हैं तहलका, दुनिया हिलाते हैं। और जो डायलॉग और सिनेमेटोग्राफी आपको देखने को मिलेगा इस पूरे murshid वाले वेब सीरीज़ में, आप बोलोगे कि भाड़ में गया मिर्ज़ापुर का बोनस एपिसोड, बिकॉज ये होता है एक असली वेब सीरीज़। पूरा ही अलग स्टाइल में इन्होंने पूरा शूट किया है। और कुछ लोग बोलेंगे ज़रूर कि भाई ये कैसा गैंगस्टर है, कैसा वो है। भाई देखो सिंपल सी बात है, वेब सीरीज़ है, वेब सीरीज़ को वेब सीरीज़ की तरह लोग किसी को प्रेज नहीं कर रहे। भाई तुमको जो करना है ज़िंदगी में करो, पर ये वेब सीरीज़ है, वेब सीरीज़ को वेब सीरीज़ के तौर पे लो, जो कि के के मेनन ने इतना ज़्यादा खतरनाक तरीके से लिया है कि भाई आप देख के पागल हो जाओगे। एक तरफ के के मेनन है, दूसरी तरफ जाकिर हुसैन है। जाकिर हुसैन का भी acting almost top notch के के मेनन के बराबर ही था। अब जो जाकिर खान है, जाकिर मुझे पहले लगा कि भाई जाकिर खान तो नहीं आ गए इसमें, बट ये जाकिर हुसैन है, ये एक्टर हैं। और इन्होंने जब वो पूरा एक जो डेविल का जो पूरा रूप अपनाया होता है वो भी आपको देखने में बहुत खतरनाक लगेगा। एक तरफ के के मेनन है जिनकी कुछ लिमिट्स हैं, बाउंड्रीज हैं, फैमिली है, वो उसको तोड़ के आगे नहीं जाना चाहते। दूसरे तरफ जाकिर हुसैन है जिनके लिए कुछ मैटर नहीं करता, बस अपना जो दबदबा है वही मैटर करता है। अब ये लड़ेंगे एक दूसरे से और जीतेगा कौन वो आपको देखने को मिलेगा murshid में। एक तरफ है जाकिर हुसैन जो कि आज के दौर के गैंगस्टर हैं, दूसरी तरफ है के के मेनन जो कि murshid बने हैं 1993 का वो गैंगस्टर वाला पूरा स्टाइल अपनाते हैं। और उसी के साथ आपको ये देखने को मिलेगा जी फाइव में टोटल पूरे सात एपिसोड हैं। पहला एपिसोड मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया थोड़ा स्लो है, बट उसके बाद ये पूरा पेस पकड़ता है और जब पेस पकड़ता है तो आपको मज़े भी पूरे के पूरे ही देगा। अगर आपने जी फाइव का सब्सक्रिप्शन लिया है तो, तो भाई पैसा वसूल होने वाला, अगर नहीं भी लिया तो भी आप देखोगे कैसे भी कैसे करके और आपका जो टाइम है वो वसूल होगा। तो बात इतना है कि हर एक चीज़ परफेक्ट है, बस थोड़ा सा जो कैरेक्टर है वो इसमें बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा कैरेक्टर्स हैं इसमें। एक एक होता है कैरेक्टर लिमिटेड कैरेक्टर, इसमें लिमिटेड नहीं है भाई, अनलिमिटेड कैरेक्टर है, कैरेक्टर तो आए ही जा रहे हैं, बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं। तो सात एपिसोड तक ये आपको बोर नहीं करेगा। पहला एपिसोड बस थोड़ा सा झेल लेना जब वो स्टोरी बनाने का कोशिश करते हैं, इतना तो हमारा फ़र्ज़ बनता है। तो पहला एपिसोड ज़रूर झेल लेना, उसके बाद बाकी के जो छः एपिसोड हैं आपको मज़ा ही मज़ा आएगा। तो अगर आपने देख लिया है मुर्शिद तो कमेंट में ज़रूर बताना। मैं इस पूरे वेब सीरीज़ को देना चाहूँगा 8.5 का रेटिंग। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।